Skill wave YouTube channel में आप सभी स्टूडेंट्स का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम लोग workshop calculation and science की अपनी फोर्थ क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम लोग 250 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की सीरीज में आज मेटल की प्रॉपर्टी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। जी हाँ, धातुओं के गुणों से संबंधित हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करने चल रहे हैं। ठीक है, आप सभी ITI 1st year students को मैं बताना चाहता हूं कि ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सीरीज आपके आने वाले एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because ये जो है भारत स्किल वेबसाइट की जो क्वेश्चन बैंक है उसका सॉल्यूशन है। ठीक है, तो यही क्वेश्चंस बार-बार आपके ऑनलाइन एग्जाम में आ रहे हैं, इस वजह से ये क्वेश्चन सीरीज आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। ठीक है, आपको एक बात और बताना चाहता हूँ स्टूडेंट्स, अगर आपने, उम, अभी तक, अ, इस बारे में ढंग से जानते नहीं हैं कि आपके क्वेश्चंस जो आएंगे एग्जाम में वो workshop calculation and science और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और ट्रेड थ्योरी के अलग-अलग होंगे या फिर साथ में होंगे, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये क्वेश्चंस तो एक ही ऑनलाइन पेपर में आएगा, लेकिन इन तीनों के मार्क्स अलग-अलग काउंट होते हैं, इसलिए आपको तीनों सब्जेक्ट पे उतना ही फोकस करना जरूरी है जितना कि आप किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे कर रहे हैं। जैसे मैं आपको बता दूं कि workshop calculation एक, एक सब्जेक्ट हो गया जो ये अभी आप पढ़ रहे हो जिसके क्वेश्चंस, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल आता है एक subject first year, first year में, ठीक है, जो इसी के साथ में ही आपको पूछा जाएगा ऑनलाइन एग्जाम में, तो उसको आपको पढ़ना है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट पड़ी है, केवल 10 ऐसे, अ, वो है वीडियोस हैं जिसके माध्यम से मैंने बताया है, तो आप उसको कंप्लीट कर लीजिए और वो भी खत्म हो जाएगा आपका, वो भी आराम से आप कवर कर लेंगे, वही सारे क्वेश्चंस लगातार आ रहे हैं आपके एग्जाम में। उसके अलावा आपकी ट्रेड थ्योरी, ठीक है, तो ट्रेड थ्योरी तो आपकी जो ट्रेड है उससे रिलेटेड आपको पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पे फिलहाल अभी मैं ELECTRICIAN TRADE THEORY ही कंप्लीट कर रहा हूँ, ELECTRICIAN TRADE THEORY की कुछ क्लासेस मैंने ली हैं, ठीक है, तो उसको आप देख सकते हैं। बाकी स्टूडेंट्स को मैं सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप भारत स्किल, अ, वेबसाइट पे जाइए और वहाँ से अपने ट्रेड के लिए पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है, और उस पीडीएफ को तैयार कर लीजिए। ज़्यादातर क्वेश्चंस, ज़्यादा क्या मोस्टली सारे क्वेश्चंस वहीं से आ रहे हैं, तो आप इजीली पास हो सकते हैं। तो इससे आसान तरीका आपको ITI में पास होने का और, अ, कहीं नहीं मिलेगा, और किसी एग्जाम में ऐसा नहीं होता कि कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बेसिस पे आपको केवल वही याद कर लो, वही चीज़ें तैयार कर लो और हो जाए, ठीक है। तो ये चीज़ें केवल यहीं पे हैं अभी, अभी फ़िलहाल के लिए। अब अगले एग्जाम सिस्टम में क्या होता है वो तो अभी मुझे भी नहीं पता, लेकिन अभी फ़िलहाल जो आ रहे हैं एग्जाम में वो यही सारे क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो आप लोग इसको तैयार कर लीजिए और आसानी से आप अपने एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। चलिए तो देखते हैं आज का ये अपना मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, अ, सीरीज। इसका फर्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए 43 नंबर से यहाँ आज स्टार्ट हो रहा है। तो 43 नंबर पे देखिए बोला गया है which alloy used in electric lamp as a filament. तो फिलामेंट के तौर पे इलेक्ट्रिक लैंप में कौन सा एलॉय यूज करते हैं? तो देखिए आपके पास ऑप्शन है कोबाल्ट, वेनेडियम और टंगस्टन और सिलिकॉन, ठीक है। तो वैसे तो आप जानते हैं कि टंगस्टन इसका सही आंसर है। जो आपके पास फिलामेंट बल्ब होते हैं उसमें देखो मैं आपके लिए बनाता हूं एक फिलामेंट बल्ब, ठीक है, यहाँ पे आपने देखा होगा कि ये ये जो फिलामेंट ऐसे लगा हुआ है, ठीक है, ये जो मैंने कॉइल जैसे बना दिया, ये क्या है, ये किस चीज़ का बना हुआ है, ये टंगस्टन का बना हुआ है। किसका स्टूडेंट्स? टंगस्टन का। ठीक है, तो ये अब टंगस्टन से रिलेटेड मैं दो बातें आपको बताता हूँ कि जो टंगस्टन धातु है, जो ये धातु है, उसका जो गलनांक है, ठीक है, उसका जो गलनांक है, ठीक है, जो उसका गलनांक है, मतलब जो उसका मेल्टिंग पॉइंट है, जो मेल्टिंग पॉइंट है वो होता है चौंतीस सौ के नियर अबाउट, ठीक है, चौंतीस सौ या साढ़े चौंतीस सौ डिग्री सेल्सियस ऐसे, ठीक है, three four five zero degree Celsius. और जो इसका ऑपरेटिंग टेम्परेचर है, ठीक है, जो इसका ऑपरेटिंग टेम्परेचर है, मतलब जितने पे ये काम करता है वो है लगभग 2800 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, ध्यान रखोगे। मतलब मैं इसी बल्ब की बात कर रहा हूँ कि ये जो बल्ब है, ये जो फिलामेंट बल्ब है, ये इसका ऑपरेटिंग टेम्परेचर कितना होता है, 2800 डिग्री सेल्सियस। और ये जो फिलामेंट इसके अंदर लगा हुआ है, ये ये फिलामेंट जो लगा हुआ है, ये इसका जो गलनांक होता है, जो मेल्टिंग पॉइंट होता है, वो होता है 3450 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। इस फिलामेंट जो ये मेटल है, ये जो है यहाँ पे, ठीक है, जो एलॉय है, मतलब जो टंगस्टन है, सॉरी, जो टंगस्टन है, इसको ऑक्सीडेशन से बचाने के लिए, मतलब इसमें जंग ना लगे, मुरझा ना लगे, इसके अंदर क्या भर देते हैं, इस इसके अंदर एक गैस भरी होती है, जैसे कि आप जानते होंगे नाइट्रोजन और आर्गन गैस भरी होती है, क्या बोलते हैं, आर्गन गैस भरी होती है, नाइट्रोजन एंड आर्गन गैस भरी होती है, तो ये ऑक्सीडेशन से बचाती है। दूसरी चीज, अब एक और इंपॉर्टेंट बात आपको मैं बता दूँ, यहाँ पे ये जो बल्ब है, ठीक है, ये जो फिलामेंट बल्ब होता है, ये इसकी एफिशिएंसी क्या होती है, बहुत कम होती है। कहने का मतलब ये है कि जब जब इसको इलेक्ट्रिसिटी देके जलाया जाता है, तो आप अगर ये ये मानो कि हंड्रेड what का अगर ये बल्ब है, तो हंड्रेड what में एट्टी what तो ये केवल ऊष्मा उत्पन्न करता है, जो अपने काम का नहीं है। भाई गर्मी पैदा करेगा, रूम में रूम गर्म हो जाएगा, इसका तो कोई मतलब है नहीं। हमें तो चाहिए थी रोशनी। इसका ट्वेंटी what ही केवल लाइट में यूज में आता है। कहने का मतलब जिससे प्रकाश उत्पन्न होता है वो केवल 20 परसेंट ही होता है। तो देखा जाए तो 80 परसेंट तो इसमें लॉस हो रहा है। भाई लॉस इसलिए हो रहा है क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए ये बल्ब बहुत अच्छा नहीं होता है। पहले इसका उपयोग होता था, अब इसका उपयोग नहीं होता है। और क्यों नहीं होता उसका रीज़न आप समझ गए, क्योंकि इसमें लॉस ज़्यादा है, लाइट की खपत ज़्यादा होती है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी की जो नीड है, वो ज़रूरत है जो वो ज़्यादा होती है। तो आजकल कौन सा लैंप यूज़ हो रहा है, एलईडी बल्ब यूज़ हो रहे हैं, ठीक है। तो एलईडी बल्ब की जो इफिशियंसी है स्टूडेंट्स वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो इस ज़्यादा होने की वजह से कम जो है इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करते हुए ये बल्ब आसानी से जलते हैं और रोशनी देते हैं हम लोगों को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 44। तो क्वेश्चन नंबर 44 में आपके लिए बोला गया है, देखिए क्वेश्चन नंबर 44 में बोला गया है कि what metal contains a brass alloy. तो जो ब्रास एलॉय होता है, मतलब ये जो ब्रास है, ब्रास एक प्रकार का एलॉय है, ठीक है। क्या है, मिश्र धातु है स्टूडेंट्स। ये क्या है, मिश्र धातु है। तो अगर ये मिश्र धातु है, कहने का मतलब जिसको आप इंग्लिश में बोलते हैं एलॉय, अगर ये एलॉय है तो बताना है आपको कि ये किन दो धातुओं से मिलके बना हुआ है, ठीक है। तो ये किन दो धातुओं से मिलके बना हुआ है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो ब्रास होता है स्टूडेंट्स वो कॉपर, ठीक है, और जिंक, ठीक है, कॉपर और जिंक से मिलके बना होता है, ठीक है। कॉपर मीन्स तांबा, हिंदी में जिसको कहते हो आप तांबा, ठीक है। तो तांबे से मिलके ब्रास बना होता है। तो आपका ऑप्शन जरा मैच कराते हैं, तो कॉपर और जिंक, ठीक है। चलो परसेंटेज में मैं आपको बताता हूँ, नियरली ये 60% होता है स्टूडेंट्स और ये 40% होता है, ठीक है। याद रखोगे ये सब उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपके कई एग्जामों में, कॉम्पिटिशन एग्जामों में ये सब भी पूछा जाता है, ठीक है। चलो उसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ कि अगर कॉपर और टीन की बात किया जाए तो कॉपर और टीन को हम लोग कहते हैं ब्रॉन्ज। क्या बोलते हैं? ब्रॉन्ज। ब्रॉन्ज भी एक तरीके का जो है एलॉय है, ब्रॉन्ज भी एक तरीके का एलॉय है जो किस किस चीज़ों से मिलके बना है, कॉपर और टिन से मिलके बना हुआ है, ठीक है। ये कॉपर और एल्युमिनियम का कोई एलॉय नहीं और कॉपर और लेड के एलॉय होते हैं, लेकिन इसके अलग-अलग नाम होते हैं। फिलहाल आपको जानना है कि आपका आंसर सी है। और अगर हम डी की बात करें जिसमें कॉपर और टिन का एलॉय जो होता है उसको ब्रॉन्ज बोलते हैं, ठीक है। चलो तो ब्रास में आपको मैंने बता दिया कि 60% कॉपर होता है और 40% जिंक होता है, तो आपका आंसर सी सही हो गया, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, 45 क्वेश्चन नंबर 45 में बोला गया है which cast iron can not be welded. अब ध्यान से सुनो, वेल्डेड मतलब कहने का मतलब है कि किसको वेल्डिंग नहीं की जा सकती, कौन सा ऐसा ढलवा लोहा है, कौन सा जिसकी वेल्डिंग नहीं किया जा सकता, ठीक है, नहीं किया जा सकता। तो आपके जानकारी के लिए मैं बता दूँ कि बी आंसर इसका बिल्कुल सही है। व्हाइट कास्ट आयरन जो होता है, सफेद ढलवा लोहा, ठीक है, जो व्हाइट कास्ट आयरन होता है उसका हम लोग वेल्डिंग में यूज नहीं करते हैं, ठीक है। अच्छा ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए स्टूडेंट्स क्योंकि जो ये व्हाइट कास्ट आयरन होता है वो बहुत हार्ड होता है, ठीक है, और बहुत ज़्यादा इसमें कार्बन मिक्स होता है। अच्छा एक चीज़ और इंपॉर्टेंट इसके बारे में बताता हूँ, जैसे मैंने, मैंने अभी, अभी आपसे बोला कि जो ये जो वाइट कास्ट आयरन है, ये जो वाइट कास्ट आयरन है, इसके लिए मैं बताना चाहता हूँ कि पहली चीज़ ये कि ये वेरी वेरी हार्ड, क्या होता है, वेरी हार्ड मतलब बहुत कठोर होता है, बहुत बहुत कठोर होता है, पहली चीज। दूसरी चीज इस, अच्छा इसमें, ये कठोर होता क्यों है, दूसरी चीज नहीं, इसी से रिलेटेड है ये, क्योंकि इसमें कार्बन की जो मात्रा है, कार्बन जो की मात्रा है जो वो अधिक होती है। तो कार्बन की मात्रा जिस भी आ, लोहे में अधिक होगा वो ज़्यादा कठोर होगा। अब इंपॉर्टेंट बात क्या है, जो भी धातुएँ बहुत कठोर होती हैं, ठीक है, जो धातुएँ बहुत कठोर होती हैं स्टूडेंट्स, जो धातुएँ बहुत कठोर होती हैं, वेरी हार्ड मतलब बहुत कठोर होती हैं, जैसे कि यहाँ पे बोला गया है कि वाइट कास्ट आयरन बहुत कठोर होता है, तो उसकी वेल्डिंग कर पाना उतना ही मुश्किल है, ठीक है। तो वेल्डिंग अगर ना करने का जो रीज़न है वो यही है क्योंकि जो वाइट कास्ट आयरन है, ठीक है, जो वाइट कास्ट आयरन है वो आपका बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, ठीक है। वाइट जो कास्ट आयरन है वो क्या होता है, वेरी हार्ड, बहुत ज़्यादा कठोर होता है, इसी वजह से जो है इसको वेल्डिंग नहीं कर पाते हैं। वेल्डिंग उनका हम लोग कर पाते हैं जो थोड़ा सा हीट एब्जॉर्ब करने के बाद हल्का अपने शेप को चेंज कर सके। कहने का मतलब है फ्लेक्सिबिलिटी हो उसमें, थोड़ा सा मुलायम हो, मेलेबल हो, है ना, जो उसको पटवा लोहा बोलते हैं जैसे हम लोग, ठीक है, तो उसको हम लोग जो है वेल्डिंग में यूज़ कर सकते हैं, मतलब उसकी वेल्डिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें वाइट कास्ट आयरन की तो उसकी वेल्डिंग करना पॉसिबल नहीं है, मतलब एक, एक वाइट कास्ट आयरन मटेरियल को दूसरे वाइट कास्ट आयरन मटेरियल से आप जोड़ नहीं पाओगे, बिकॉज ये बहुत हार्ड होता है, ठीक है, समझ पाए। चलो तो बी आंसर बिल्कुल आपका सही हो गया। 46 अगर देखा जाए, यहाँ पे बोला गया है which metal can not be forged. Forged का मतलब होता है जाली नुमा शेप का बनाना, फोर्ज्ड का मतलब होता है जाली नुमा बनाना, ठीक है, मतलब जाली टाइप का बना देना। तो देखो ध्यान से सुन लो, पहली चीज तो ये कि अगर जाली टाइप आपको बनाना है तो, तो जो ये आयरन है, मतलब ये जो स्टील है या आयरन जो भी है यहाँ पे जो लिखे हैं ऑप्शन में, वो मुलायम होना चाहिए पहली चीज, ठीक है, मतलब थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी हो उसमें, तनने जैसी कुछ प्रकृति हो। लेकिन अगर नहीं तनता है तो स्टूडेंट तब क्या होगा, तब तो फिर बड़ी दिक्कत की बात है, है ना। तो फिर, तो फिर उसके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, ऐसे मतलब ओ, कुछ ऐसे भी मटेरियल हैं जो बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं। अब ध्यान से सुनो, कहने का मतलब जो हार्ड मटेरियल हैं, हार्ड मेटल्स हैं, जो हार्ड मेटल हैं उनको आप फोर्ज नहीं कर सकते भाई, उसको जालीनुमा शेप में आप कैसे बना पाओगे। जो जाली बनाने के लिए थोड़ा बहुत तो उसमें मुलायम होना चाहिए ना, वो लरम होना चाहिए ना। तो, तो अगर वैसा नहीं करो, कर पाओगे तब तो फिर आप इसको जालीनुमा शेप में फोर्ज्ड फॉर्म में बना ही नहीं पाओगे। तो इसमें से इन चारों ऑप्शन में जो एलॉय स्टील है ये इसका जालीनुमा बना सकते हो, माइल्ड स्टील तो बना ही सकते हो, ठीक है, स्टील भी बना सकते हो। लेकिन अगर कास्ट आयरन की बात किया जाए, ठीक है, कास्ट आयरन ढलवा लोहा, तो ढलवा लोहे को आप फोर्ज नहीं कर सकते, मतलब आप जालीनुमा शेप में नहीं बना सकते, ठीक है, जाली नहीं बना सकते, जाली नहीं किया जा सकता। क्यों? इसका रीजन है, हार्ड, हार्ड ना बोल के आपको मैं बताना चाहता हूं कि हार्ड नहीं कहते उसको, बल्कि कहते हैं ब्रिटाइल, ठीक है। जो ये ब्रिटाइल नेचर का होता है, कहने का मतलब भंगुर होता है, ठीक है, भंगुर, भंगुर प्रकृति का अगर है, कहने का मतलब है कि अगर जैसे मान लिया, मान लिया कि ये, ये क्या है, एक तरीके से ये टुकड़ा है किस चीज का, कास्ट आयरन का, ठीक है, कास्ट आयरन का ये टुकड़ा है। अगर इसमें मैंने हैमर से, ठीक है, इसमें मैंने हथौड़े से इस पर मार दिया तो ये चटक जाएगा, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, टूट जाएगा, ये अलग अलग हो जाएँगे। लेकिन ये ऐसा नहीं होगा कि इसमें दबाव आ जाए, इस तरीके से नहीं होगा। अगर इसमें एक एक लिमिट में फोर्स लगा दे तो ये टूट जाएगा, लेकिन ये अपने डिफॉर्म नहीं होगा। डिफॉर्म को मतलब अपने शेप को नहीं चेंज करेगा, सीधे टूट जाएगा। तो अगर सीधे टूट जाता है तो उस तरीके के मटेरियल को हम लोग क्या कहते हैं, ब्रिटाइल मटेरियल बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखोगे तो उस, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ब्रिटाइल मटेरियल बोलते हैं। तो जो कास्ट आयरन होता है वो ब्रिटाइल होता है, और जो भी ब्रिटाइल मटेरियल है उनको, उनकी हम लोग जाली शेप नहीं बना सकते, ठीक है, उनको हम हम लोग क्या नहीं कर सकते, फोर्ज्ड नहीं कर सकते। फोर्ज्ड वर्ड होता है, फोर्ज्ड नहीं कर सकते, ठीक है। तो ध्यान रखना कि यहाँ पे जो ऑप्शन है आपका वो, वो क्या है, कॉस्ट आयरन। तो कॉस्ट आयरन को हम लोग क्या नहीं कर सकते, फोर्ज्ड नहीं कर सकते, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47 की बात किया जाए, जिसमें लिखा है which metal is widely used for making casting of machine. देखो कास्टिंग का मतलब होता है मशीन के पार्ट्स के ऊपर, ऊपर की जो कास्टिंग होती है उसको बनाने के लिए कौन से या कौन से आयरन का यहाँ पे यूज होता है। देखो इसमें कई प्रकार के आयरन दिए हुए हैं, grey cast iron, white cast iron, ठीक है, और, और मेलेबल मतलब पटवा ढलवा लोहा और जनरल लोहा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि इसमें आपको बताना है कि इसमें से कौन सा, ठीक है, मशीनरी भागों की ढलाई बनाने के लिए, के लिए, ठीक, के लिए किस धातु के व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो देखो इसमें से अगर मैं आपसे, आपसे मैं बोलूं तो जो सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है वो है आपके लिए ग्रे कॉस्ट आयरन। कौन सा? ग्रे कॉस्ट आयरन, ठीक है। ग्रे कॉस्ट आयरन जो होता है, जो इसमें ग्रे कॉस्ट आयरन है स्टूडेंट्स, ए नंबर, ठीक है, ग्रे कॉस्ट आयरन जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, धूसर ढलवा लोहा, ठीक है। ये ज्यादातर किस लिए यूज करते हैं हम लोग, कास्टिंग के लिए यूज करते हैं, ठीक है। मतलब कास्टिंग का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, जैसे मशीन है तो मशीन के अंदरूनी पार्ट्स के ऊपर वाले पार्ट्स को से ढकने के लिए जो मटेरियल यूज करते हैं वो क्या होता है, ग्रे कास्ट आयरन होता है, ठीक है, ध्यान रखोगे। तो ग्रे कास्ट आयरन का यूज करके हम लोग कास्टिंग ऑफ मशीन पार्ट्स को प्रिपेयर करते हैं। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 48। तो क्वेश्चन नंबर 48 में बोला गया है विच फर्नेस मतलब भट्टी is used to get pig iron from iron ore. Iron ore का मतलब होता है लौह अयस्क, मतलब लोहा, लोहा एक तरीके से जो जमीन से निकाला जाता है वो लौह अयस्क है। लौह, लौह अयस्क से पिग, ये पिग लिखा हुआ है, ठीक है, पिग आयरन बनाने के लिए किस भट्टी, ठीक है, किस भट्टी का उपयोग कर किया जाता है। तो भाई किस भट्टी का उपयोग किया जाता है, तो मैं आपको बता दूँ कि इसमें हम लोग ब्लास्ट फर्नेस का यूज करते हैं, ठीक है। इसको एज इट इज याद कर लो, क्योंकि पूरी जब तक डिटेल नहीं समझोगे तब तक इसको आप जान नहीं पाओगे कि what is the blast furnace. तो अभी आपके लिए फिलहाल दिमाग में ये रखना है कि अगर हम लोग पिग आयरन बनाना चाहते हैं, ठीक है, पिग आयरन बनाना चाहते हैं किससे, किससे पिग आयरन बनाना चाहते हैं? तो अगर हम लोग पिग आयरन बनाना चाहते हैं आयरन ओर से, मतलब जो आयरन ओर है, आयरन ओर का मतलब है भाई कि जो आप जमीन से लौह अयस्क निकालते हो ना, लौह अयस्क जो जमीन से जो निकाला जाता है अयस्क, ठीक है, जिससे लोहा बनता है, ठीक है, जो, जो लौह अयस्क जो जमीन से निकालते हैं उससे अगर हमको पिग आयरन बनाना है, पिग आयरन एक, एक प्रकार का लोहा है, अगर उससे हमें पिग आयरन बनाना है तो हमें किस प्रकार की भट्टी का उपयोग करना होगा? तो ध्यान रखना है कि हमको इस ब्लास्ट फर्नेस का यूज करना पड़ेगा पिग आयरन बनाने के लिए, ठीक है। चलो, तो इस तरीके से आपका 48 क्वेश्चन नंबर है। क्वेश्चन नंबर 49 अगर देखा जाए, क्वेश्चन नंबर 49 बोला गया है what is the name of furnace. फिर से फर्नेस की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं किस प्रकार की भट्टी का उपयोग करेंगे टू ऑब्टेन कॉस्ट आयरन, ढलवा लोहा बनाने के लिए किस प्रकार की भट्टी का उपयोग करेंगे, ठीक है। तो फिर से सुनो, इसमें हम लोग एक काफी फेमस भट्टी है <clears throat> कपोल या कपोला बोलते हैं, ठीक है, कपोला, ठीक है, कपोला एक भट्टी का नाम है स्टूडेंट्स, जो कि क्या, अ, जो है बनाते हैं, तो हम लोग इससे किससे बना-, मतलब ढलवा लोहा बनाने के लिए कि कपोल भट्टी का अगर यूज करेंगे तो हम लोग उससे क्या मिल पाता है, हम लोगों को कास्ट आयरन मिल पाता है, ठीक है, याद रखोगे कास्ट आयरन मिल पाता है, ढलवा लोहा, ठीक है, ढलवा लोहा अगर बनाना है आपको तो किस प्रकार की भट्टी का उपयोग करना होगा, आपको कपोला भट्टी का उपयोग करना होगा, ठीक है, याद रखो इसको डायरेक्ट आपको याद रखना है, ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे देखते हैं भाई, अलग-अलग प्रकार की भट्टियां होती हैं अलग-अलग तरीके के लोहे प्राप्त करने के लिए, ठीक है, वो डिपेंड करता है कितना टेम्परेचर है और किस प्रोसेस से हम लोग को उसको निकालना है, तो उसी बेसिस पे भट्टियों के अलग-अलग प्रकार होते हैं, ठीक है। चलो अगला देखते हैं, अगर हम क्वेश्चन नंबर 50 देखें तो इसमें लिखा है what is the other name of low carbon steel. अब पहले चीज तो मैं आपको मैं एक चीज बताता हूं कि चलो अच्छा अगले क्वेश्चन में बताते हैं। इसमें लिखा है कि बताओ कि जो ये लो कार्बन स्टील होता है, निम्न carbon steel, low carbon steel, निम्न कार्बन स्टील जो होता है, निम्न कार्बन स्टील का दूसरा नाम क्या है? तो जो लो कार्बन स्टील होता है उसी को हम लोग कहते हैं माइल्ड स्टील, हल्का स्टील जिसको बोलते हैं ना, हल्के स्टील जो होते हैं वो लो कार्बन स्टील ही होते हैं। ध्यान से एक बात और समझ लो कि स्टूडेंट्स जो ये स्टील होता है, जो स्टील होता है वो एक प्रकार का एलॉय है, मतलब वो क्या है, एक प्रकार का मिश्र धातु है, ठीक है, ध्यान रखोगे इस बात को। पहली चीज कि ये क्या है, मिश्र धातु है। अच्छा, मिश्र धातु है तो ये किन किन दो चीजों से मिलके बना है, तो आपको मैं बता दूं कि ये आयरन मीन्स लोहा लोहा और प्लस कार्बन किससे मिलके बना है? कार्बन से मिलके बना है, ठीक है, कार्बन से मिलके बना हुआ है। पूरा का पूरा पार्ट लोहा ही होता है, ज्यादा से ज्यादा वन परसेंट या one, one point five percent maximum, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा ये, ठीक है। हालाँकि इसको जीरो से आप बोलो तो ज्यादा से जीरो से वन पॉइंट फाइव परसेंट के बीच में कार्बन मिलाते हैं, जिसके आधार पे अलग अलग प्रकार के स्टील प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो जैसे अभी अगर मैं इसमें तीन कैटेगरी जनरल ऐसे बना दूँ तो एक, एक होता है लो, लो कार्बन स्टील, ठीक है, एक होता है मीडियम कार्बन स्टील, एक होता है हाई कार्बन स्टील, ठीक है। अभी आगे आने वाला है, ठीक है, मीडियम और लो कार्बन स्टील। तो ध्यान से मैं आपको अगर यहाँ पे मैं बोलूँ तो 0.05% से लेके 0.25% तक अगर कार्बन मिलाया जा रहा है लोहे में तो उसको हम लोग लो कार्बन स्टील बोलते हैं। स्टूडेंट्स इसी तरीके से 0.25% से लेके 0.5% तक अगर हम लोग, अ, इसमें कार्बन कंटेंट है, ठीक है, कार्बन के परसेंट की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे कि कार्बन का अगर परसेंटेज 0.05 से जीरो, zero point zero two five है तो उसको हम लोग बोलते हैं लो, लो कार्बन स्टील। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? उसको हम लोग कहते हैं लो कार्बन स्टील, ठीक। इसी तरीके से अगर zero point two, zero point two five percent से लेके जीरो पॉइंट फाइव परसेंट है तो उसको हम लोग कहते हैं मीडियम, मीडियम कार्बन स्टील। इस तरीके से अगर हम लोग हाई की बात करें तो हाई में होता है 0.5% से लेके 1.25 या 1.5, ऐसे ये ध्यान से उतर गया, चलो 1.5% के नियर अबाउट ये होता है, ठीक है। तो ये भी याद रखना है, आगे इसके क्वेश्चन से मैं बताऊँगा, ठीक है। फिलहाल के लिए आपको ये ध्यान में रखना है कि जो लो कार्बन स्टील होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जो लो कार्बन स्टील होता है जो, अ, उसको हम लोग एक प्रकार से, अ, हम लोग माइल्ड स्टील भी बोलते हैं। तो इसका जो डी आंसर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 51 अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर 51 में आपसे बोला गया है कि भाई बताओ कि what is the carbon, carbon percentage in medium carbon steel, ठीक है। देखो वही आ गया कि मीडियम कार्बन स्टील में कितना होता है। तो मैंने आपको बताया था कि एक होता है लो, एक होता है मीडियम कार्बन स्टील, एक होता है हाई कार्बन स्टील। तो जो मीडियम है उसमें कितना होता है स्टूडेंट्स, मीडियम वाले में आपका होता है 0.25% से लेकर 0.5% तक होता है, ठीक है। तो कौन सा आंसर सही हो गया? सी आंसर बिल्कुल सही हो गया। कहने का मतलब ये है कि स्टील क्या है भाई, तो मैंने बोला steel is the alloy of iron plus carbon, ठीक है, आयरन और कार्बन से मिलके बना होता है। तो कार्बन की अगर प्रतिशतता, कार्बन की अगर प्रतिशतता 0.25 से लेके 0.5% तक है तो इस प्रकार के कार्बन स्टील को हम लोग बोलते हैं मीडियम ठीक है, मीडियम कार्बन स्टील, ठीक, मीडियम कार्बन स्टील उसको हम लोग बोलते हैं। याद रखो इस चीज को ध्यान से एकदम, ठीक है। तो इसका सी आंसर बिल्कुल सही हो गया। चलो 52 देखते हैं। What is the carbon percentage in low, low carbon steel में कितना होता है? मैंने बताया था 0.02, नहीं ये नहीं है, ठीक है। तो लो कार्बन स्टील में अगर मैं आपसे बात करूं तो 0.15 से लेके इतना, ठीक है। देखो है तो वैसे देखा जाए तो ये से ये रेंज है पूरी, लेकिन इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो 0.15% से लेके zero point zero point, uh, two five percent तक होना चाहिए, ठीक है। तो ज़्यादा आंसर ये सही आपका बैठ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो बी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। मैंने क्या बताया था अभी आपको, 0.05% से लेकर 0.25% तक अगर कार्बन कंटेंट है तो वो किस प्रकार का है, वो है लो कार्बन स्टील, ठीक है, लो कार्बन स्टील उसको बोला जाता है। चलो आगे देखते हैं question number 53, what is the carbon percentage in high, सभी पूछ लिया इसमें तो, ठीक है। हाई की बात कर रहे हैं तो हाई में मैंने क्या बोला था, डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, 0.5 से लेके 1.5, हाँ 1.5 तक होता है, ठीक है। तो 53 का आपका डी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर हाँ, अ, 54, what is the ore of aluminium. जो एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम है जो, एल्यूमिनियम एक धातु है, इसका जो ओर है मतलब ये किस चीज से बनता है, किस चीज से मिलता है, तो आपको मैं बता दूं कि जो जमीन में जो बॉक्साइट होता है, ठीक है, जो बॉक्साइट होता है, बॉक्साइट ओर से ही एल्युमिनियम बनाया जाता है, ठीक है। तो मतलब अगर एल्युमिनियम का हम एल्युमिनियम की ओर की बात करें तो एल्युमिनियम की ओर को ही हम लोग क्या कहते हैं, मतलब एल्युमिनियम के अगर हम ओर की बात करें तो एल्युमिनियम का जो ओर होता है वो होता है बॉक्साइट। क्या होता है स्टूडेंट्स, बॉक्साइट इसका ओर होता है। तो सी आंसर बिल्कुल सही हो जाता है। चलो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 55 में अगर आपसे बात की जाए तो लिखा है which property of metal enables it by which it can be drawn out into wire under tension without rupture. नहीं समझ आया इंग्लिश में, चलो हिंदी में देखते हैं। धातु का वह गुण बताओ जिसके मतलब जिससे धातु को बिना टूटे तार के रूप में खींचा जा सकता है, ठीक। अब चलो ध्यान से सुनो, आपको पहले मैं एक, अ, जानकारी के लिए एक बात बताता हूं। जैसे आपने दो प्रकार की तार देखी होगी, ठीक है। एक तार होती है जो एकदम सॉलिड होती है, ठीक है, सॉलिड तार होती है, और एक और तार होती है जिसमें बहुत सारे पतले पतले स्ट्रिप्स निकले होते हैं, ठीक है। ये तो क्या, ये क्या होती है, ये तो एकदम सॉलिड होती है, ठीक है, तो इसको सॉलिड वायर बोलते हैं। लेकिन एक और होती है जिसमें, जिसमें मैंने क्या कहा आपसे कि पतले पतले तार निकले होते हैं, ठीक है, समझ पा रहे हो। इसको बोलते हैं हम लोग स्ट्रैंडेड स्टैंडर्ड वायर, इसको कहते हैं हम लोग सॉलिड वायर, ठीक है। तो ये दो प्रकार की तारें आपने घरों में भी देखी होंगी, जो पीवीसी वाली जो तारें होती हैं वो भी इसी प्रकार की होती हैं, तो उनको आपने देखा होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो मेरे कहने का मतलब बस ये है यहाँ पे कि भाई जो ये इनका कहना है क्वेश्चन में कि अगर हम लोग, अगर हम लोग क्या करें, एक मतलब इसकी प्रॉपर्टी बताओ, इन चारों में से कौन सी ऐसी प्रॉपर्टी होनी चाहिए उस मेटल में, उस धातु में, जिसमें मतलब उस धातु को अगर हम खींचें, ठीक है, तो वो खिंच जाए और तार के नुमा में वो बदल जाए, ठीक है। तो ध्यान से समझ लो आप कि अगर तार में तन्ने जैसी गुण नहीं होगा, तार में अगर तन्ने जैसा कोई गुण नहीं होगा तो फिर ये तार मतलब ये जो मेटल है ये तार के फॉर्म में नहीं बन पाएगा, तार के, तार के रूप में इसको नहीं बनाया जा सकता। अगर हम किसी धातु में अगर तन्यता जैसा गुण नहीं है तो उसको हम लोग तार के रूप में नहीं बदल सकते, ठीक है। तो देखो इसमें यही बोला ही गया है कि धातु का वह गुण जिसके जि, जिससे धातु को बिना टूटे तार के रूप में खींचा जा सके, तो धातु का वह गुण कहलाता है क्या, डक्टिलिटी, ठीक है, तन्यता कहलाता है। ध्यान रखना कि अगर किसी भी धातु में तन्यता वाली गुण नहीं है, ठीक है, तन्यता गुण नहीं है, तो उसको हम लोग तार के फॉर्म में नहीं बना सकते, ठीक है, ध्यान से समझ लो इस चीज को। तो ये याद रखना है आपको कि उसमें क्या होना चाहिए, डक्टिलिटी होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 56 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 56 में बोला गया है which among the following is an insulator. कह रहे हैं निम्न में से, निम्नलिखित में से कौन सा एक कुचालक है। तो कुचालक तो बहुत अच्छे से जानते हो कि कुचालक उसको बोलते हैं जिसमें धारा का प्रवाह शून्य हो, ठीक है, शून्य हो, मतलब उसमें धारा ना प्रवाहित हो पाए, I is equals to zero ampere हो, उसमें कोई करंट ना फ्लो हो पाए, उसको हम लोग कुचालक बोलते हैं, उसको हम लोग इंसुलेटर बोलते हैं। तो कॉपर में तो होता ही, कॉपर की वायरें होती हैं, एल्यूमिनियम की वायरें होती हैं, सिल्वर तो बेस्ट, बेस्ट कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। तो फिर माइका क्या है, तो जो माइका है स्टूडेंट्स, ठीक है, ये माइका लिखा हुआ है, ठीक है, जो माइका है बच्चों वो क्या है, एक प्रकार का कुचालक है, ठीक है। अगर आपको मैं बताऊँ तो जो ये, जो ये कुचालक है, जो ये माइका है, वो वाइंडिंग जो होती है ना, तो वाइंडिंग के जो स्लॉट बने होते हैं, स्लॉट्स के अंदर हम लोग माइका जो है, माइका को लगाते हैं जिससे इंसुलेशन बना रहे, ठीक है। रोटर के अंदर की बात कर रहे हैं, ठीक है, मोटर के अंदर जो रोटर होता है उसके अंदर हम लोग माइका, अच्छा उसके अलावा भी माइका के इंसुलेशन होता है, केबल्स वगैरह में भी हम लोग यूज करते हैं, ठीक है, माइका के इंसुलेटर यूज होते हैं, आपको मालूम होगा जो इंसुलेटर जो डिस्क होते हैं वो भी माइका के बनाए जा सकते हैं, ठीक है। हालाँकि पोर्सिलियन का बनता है, लेकिन आपको मैं अभी फिलहाल के लिए जानकारी दे दूँ कि जो ये इंसुलेटर होते हैं वो क्या होते हैं, जिसमें धारा प्रवाहित नहीं होती। तो धारा जिसमें प्रवाहित नहीं होती वो इन चारों ऑप्शंस में माइका है, ठीक है, मतलब सिल्वर और ये तांबा, एल्युमिनियम, ये सब तो क्या है, कंडक्टर है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहे हैं which rubber is used as insulator, ठीक है। देखो रबर क्या है, एक इंसुलेटिंग मटेरियल है, पहली चीज ये दिमाग में रखो, ठीक है। ये क्या है, एक इंसुलेटिंग मटेरियल है। रबर क्या है, इंसुलेटिंग मटेरियल। तो इनका कहना है कि किस प्रकार की ऐसी रबर का यूज करते हैं जो पावर केबल और कंट्रोल वायर में, विद्युत केबल और नियंत्रण तारों के लिए के लिए इंसुलेटर के रूप में किस, ठीक है, किस रबर का उपयोग किया जाता है। तो आपको मैं बता दूं, इसको याद करना होगा आपको दिमाग में, ठीक है, कि सिलिकॉन जो रबर होती है, ठीक है, सिलिकॉन जो रबर होती है, सिलिकॉन जो रबर होती है, सिलिकॉन रबर, ठीक है, इसका उपयोग हम लोग इसके पावर केबल्स के लिए, पावर केबल के इंसुलेशन के लिए यूज करते हैं, ठीक है, पावर केबल के इंसुलेशन के लिए यूज, पावर केबल इंसुलेशन के लिए यूज करते हैं, ठीक। चलो तो इस प्रकार से आपकी, आपके लिए आज का ये क्वेश्चन सीरीज खत्म हुआ, ठीक है। अब मिलते हैं क्वेश्चन नंबर 58 से नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए मस्त तरीके से, ठीक है। और अगर आपको कोई चीज़ डाउट है, कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही है तो उसको कमेंट में बताइए। और आपको ये क्लास कैसी लगी ये भी बताना मत भूलिएगा, आप लाइक करना मत भूलिए। और अगर आपको ये क्लास अच्छी लगती है तो स्टूडेंट्स प्लीज़ इसको थोड़ा शेयर भी कर दिया करिए अपने दोस्तों के साथ, जिससे उनको भी उतना ही फायदा मिल पाए जितना आपको मिल पा रहा है और अच्छे मार्क्स से आप सभी लोग पास हो जाएं, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।